दोस्तों आप पर कोई तंज कैसा जाए या फिर आपको कुछ भूरा कहा जाए तब आप कैसी प्रतिक्रिया देंगे या फिर आपके पोश्ट पर किसी ने आपके लिए कोई शर्मिंदा कर देने वाला कमेंट लिखा है तब आप क्या करेंगे क्या आप उसका जवाब देंग क्या फिर उसे अंदेखा कर देंगे क्या फिर आप उससे बदला लेने का प्लान बनाएंगे इस वीडियो के जरिये जानते हैं कि सभी बारहा राशियां अपने दोस्तिया जान पहचान के लोगों से अपमानित होने पर कैसी प्रतिग्रिया देते हैं तो चलिए शुरू करते हैं मेश राशी आपकी हिम्मत कैसे हुई उनकी बच्चती करने की मेश राशी के जातक कभी आराम से नहीं बढ़ते और इसे हलके में नहीं लेंगे वो इसका मुहतोड जवाब देते हैं और फिर आपको ही अपने कहे पर पच्चतावा होगा वो ऐसे लोगों पर प्रहार करने के लिए हमेशा तयार रहते हैं वरिशब राशी इस राशी का सुचक बैल है जो आम तोर पर जल्दी प्रतिक्रिया नहीं देता है बैलों की तरह इस राशी के लोगों को शांती पसंद है लेकिन ज़्यादा परिशान के जाने पर फिर ये उनकी तरह जवाब भी देते हैं ये शुरुआत में तब तक एग्नौर करते हैं जब तक इन्हें कोई हानी नहीं होती है फिर उसके बाद आपको भी पता नहीं होगा ये कब बदला लेंगे मिधुन राशी जब भी इनका अपमान होता है ये ज़्यादतर मौकों पर उसे अंदेखा कर देते हैं ये इस सोच में यकिन रखते हैं कि जो व्यक्ति इनकी बेच्चिती करता है वो खुद अपना ही अपमान कर रहा होता है इन्हें लगता है कि ऐसे लोगों को नजरंदाज कर देना ही सबसे बड़ा जवाब है ऐसे लोगों के लिए कुछ कहना इनके लिए समय और उर्जा की बरबादी के समान है करकराशी अगर आपने करक राशी के जातक का अपमान किया है तो मतलब आपने उन्हें सोचने के लिए एक टॉपिक दे दिया है आपके कहेँ वाक्क्यों के बारें में वो सोचते रहेंगे और ये विचार करेंगे कि आखिर आपने उन्हें ऐसा क्यों कहा ये एक चीज को लेकर ज़ादा ही सोचने लग जाते हैं उसके बाद ये आपसे बदला लेने का मन बना लेंगे और आप जहां दिखेंगे वहीं आपकी बैजज़ती करना शिरू कर देंगे सेहराशी सेहराशी के लोग ऐसी बातों को हसी में उड़ा देते हैं आप जितना ज़्यादा उन्हें उपसाएंगे बहुत नहीं ज़्यादा आपका ही मजाग बना देंगे और अन्त में आपका पासा उल्टा पड़ जाएगा और ये यही रुकने वाले नहीं है क्योंकि उन्हें अब ज़्यादा समय बरबाद नहीं करते हैं ये उन बातों के दूसार जाननी की कोशिश करते हैं कि आखिर गलती किसकी है उसके बाद अगर कुछ गलत होता है तो ये आपको ऐसा जवाब देंगे जो आपको जले पे नमक छड़कने जैसा लगेगा तूला राशी अपमान होने सही जवाब ना दे पाने के कारण पचितावा महसूस करते हैं ये बदला लेने के लिए सही मौके का इंतजार करते हैं और ऐसा कोई आउसर ना मिलने पर उस घटना को भूल भी जाते हैं विश्चक राशी इस राशी के जातक संसेटीव दिखते नहीं है लेकिन ये ऐसी ब धनूराशी के लोग बहस लड़ाई गलत फैहमियादी से डिल कर पाने में ज़्यादा सक्षम नहीं हो पाते हैं इस वज़े से ये अपमान होने पर भी उसमें कुछ साकारत्मक चीज ढूडने की कोशिश करते हैं मकर राशी जिससे कोई लाब नहीं ऐसी बातों का जवाब देने का समय किसके पास है मकर राशी वाले इसी बात पर यकिन करते हैं ये ऐसी बातों पर विचार करने से बहतर कुछ प्रोडक्टिव करना जादा बहतर समझते हैं ये इन सब के बारे में सोचना भी समय की बरब पादी समझते हैं कुम्भराशी यह अपने अपमान को इग्णोर नहीं कर पाते हैं यह ऐसे शक्स को अपने अच्छी आ फिर जान पहचान के लोगों की लिष्ट से ही बाहर कर देते हैं यह उनसे कोई रिष्टा नहीं रखते हैं में राशी में राशी वाले आम तोर पर नहीं चल पाता है कि इन्होंने अपनी वेज्चिती पर कैसे रियक्ट किया धन्यवाद